गवंff लास्टेल मार्टेटिंग नमें देख़ा है था ब्रक्टिकल अउस जगाँ पर हम यूज में फॉटिकल के अंधर हम देखेगे एवोलीटिंग एबेक मार्केटिंग टेस्ट अब Digital Marketing इंदर ये A-B Marketing टेस्ट क्या होता है Actually में ये उस जगापे हम use करते हैं जहाँ पर हम कोई change place करना चाते हैं हमारी website के अंदर कहीं पर यानि change जो हम place करना चाते हैं उसको हम बहुती safe way में place करना चाते हैं कि हमारे existing user को कोई negative impression ना पड़े और successfully हमारे change का हमें impact भी पता चल जाए कि वो हमें positive result देने वाला है कि negative तो कैसे A-B testing आपको help out करेगा चले देखते हैं सबसे पहले as मने आपको बताए कि A-B testing को हम bucket testing भी कहते हैं जिसके अंदर ये method दो version को compare करती है जैसे कि कोई भी web page है या फिर कोई भी एक छोटा सा छोटा change हम अगर कहीं पर कर रहे तो जो change हमने किया है उसको change version को और previous version को एक दूसरे से compare करना और कौन सा better perform करना है वो determine करना उसको हम check करने की जो process करेगे है उसको actually मैं का जाता है A-B testing normally web page और app screen होती है उसमें छोटा सा एक modify करना होता है छोटा सा change हम करते है और हम उसका दूसरा version बनाते है like उस same page का हम दूसरा version बनाते है जो भी हमने change किया है वो change या तो छोड़ी से headline हो सकते है या तो पुरा पुरा button हो सकता है या तो हम completely page change करते है कि जो एक page है उसी के जैसा हम complete change करके दूसरा page बनाएगे तो web page, app screen या फिर कहीं पे भी change हो सकता है और वो change छोटा बड़ा कुछ भी हो सकता है अब उसके बाद हमें क्या करना होता है जब हमारे पास दो variant बन गए तो जो हमारा half of the traffic रहेगा जो हमारी traffic generate होता है लग लग resource के थ्रूँ उसमें से half of the traffic को हम पुराने version पे ले जाएगे और half of the traffic को हम modified version पे ले जाएगे जो जो पुराना version है हमारा original version उसको हम कहते control और जो नया version है उसको हम variations कहते तो variations हैनि हमने कुछ change करके उसमें apply किया और दोनों traffic को parallel उस flow को उस particular दोनों page पे आने देगे और check करेगे कि क्या result हमें मिल रहा है कि कौन सा variation वाला page या फिर original page कि इस तरीके से हमें result दे रहा है लोग क्या पसंद करें जादा तर जो change किया page है वो या फिर पुराना page था वो तो यह फिर हमारी यहां से testing की process start होते है for example यह control environment है यह variations है तो control environment के इंदर for example यह मानलों की original है और यह हमने change किया है अब normally जब traffic आता था मुझे तो इतना ratio मिलता था 23% और मुझे यहां पर 37% मिलता है तो जो मैं statistical information वाईस दोनों की comparison करूंगा कि कौन से users ज्यादा मुझे benefit दे रहे और कौन से version के through तो वह चीज़ को मैं observe करूंगा और मैं assume करूंगा कि कौन मुझे change करना चाहिए और नहीं करना चाहिए मुझे change अगर मैं करूंगा तो मेरी audience like करेगे या नहीं करेगे यह ebitasting का main purpose होता है ebitasting आपको अलोग कर रहा है कि आप बहुती carefully जो भी changes करना चाहते हो वह place कर पाऊ user experience के अंदर ebitasting आपको अलोग करता है कि आप बहुती carefully and successfully वह changes को place कर पाऊ user experience के अंदर और आप यह भी चीज़ दे सकते है कि why certain element of their experience impact user behavior यानि जो आपने changes किया है उसमें से क्या ऐसी चीज़े जो user experience को impact करे everything आप इसके तुरू observe कर सकते हो कि आपको change जो किया है उसको continue करना चाहिए आपको उसको modify करने की ज़रू होते या फिर जो भी variant आपने change किया है वो perfect है आप change करोगी तो आपको ज्यादा benefit मिलेगा so अगर मैं another word में कहूँ तो they can be proven wrong that opinion about the best experience for a given goal can be proven wrong for example कभी-कभी मैंने जैसे बताया ऐसा हो सकता है कि जो भी आप changes place कर रहे हो वो changes user experience को suit नहीं करेगे और वो goal complete नहीं करेगे जो इस goal से उस changes को apply किया गया है तो AB testing आपको wrong prove करेगा और आपको दुबारा कुछ changes करके again try करना पड़ेगा so normally मैंने कुछ month का एक span के अंदर एक survey find out किया है जिसके अंतर आप AB testing के साथ website बना के जा रहे हो और AB testing कर रहे हो और जो भी change आ रहे हो उसको AB testing के जरी observe करते प्लेस करे हो तो आप एक sudden hike ले सकते हो और अगर without AB testing जा रहे हो तो आप experiment करोगे गलतिया होगी change करनी पड़ेगी और आप change को place नहीं करवागे कभी कभी हो सकता है कि जो आप change करें वो आपके user को set नहीं होगा और वो एक negative impression लेके वहाँ से जाएगा और might be दुबारा कभी नहीं है तो आपको बहुत ही ध्यान रखना है और हो सके तो AB testing को include करो आप अपनी website के अंतर जब भी changes apply करो और यह से variant को check करने के बाद ही उसको continue change में डालो और live change में apply करो तब तक को इसको variance wise एक बार check करके देख लो तो आई हमें इस example wise AB testing को समझते हैं कि यहाँ पर मैंने दो advertisement का example यह है उनकी compare में number of visit sales और conversion rate हम find out कर रहे है कि कि किनने number of percentage हमें conversion rate मिल रहा है तो अगर इसी चीज़ को बहुत साई live website के थ्रूबी अगर आप check करना चाओ तो कर सकते हो जैसे मैंने आपको एक example यहाँ पर दिया है कि किसmatrix.com करके blog site है जिसके उपर से आप यह चेक कर सकते हैं इस तरीके से वह facility प्रोवाइड करते हैं for example यह statistical information को मैं अभी live case matrix site के थ्रूब आपको समझा रहो for example आप देख सकते हो यहाँ पर for example मै 100 user visit ले रहा हूँ और उसके सामने मुझे जो conversion मिल रहा है वो 5 मिल रहे है तो मेरा conversion rate 5 हो गया और 1500 user के सामने मुझे conversion मुझे number of sales मिल रहे 75% और उसको मैं कर रहा हूँ 85% तो 5.67 हो रहा है तो यहाँ पर यह मुझे जो भी मैंने एक variant और दूसरे variant के बीच में changes आया कि पहले म मुझे 100 मिल रहा हूँ था और particular change के बाद इतना मिल रहा है तो variation B converted 30% better than the variation A, we are 62% certain that the changes is variation B will be improved or conversion rate, unfortunately your results are not statistically significant, यहाँ पर लिखाए कि वो result जो है वो significant नहीं, यहाँ जो changes है वो इतने number of percent में तुम्हें improvement नहीं दे रहा है और for example यही अगर conversion 185 हो तो क्या हो रहा है अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर your A, B testing is statistically significant तो अगर variant A और variant B के बीच में जो conversion rate है वो improve हो सकता है और particular change आपको अच्छा return of investment दे रहा है तो आपको इसको continue करना चाहिए तो आप इस तरीके से यहाँ पर आखे live A, B testing भी कर सकते हो जो भी आप change करें उ देखा कि particular change significant है या नहीं है अपको कुछ नहीं करना सिर्फ data collect करना है आपका goal identify करना है कि आप पर्टिगुलर data से क्या achieve करना जाते हो एक situation बनानी होते है जिसको general hypothesis कहा जाता है कि दो चीज जिसके विच में आपको testing करना है now variations बनाओ दो particular और traffic उन पे fire करो दोनों variations पे experiment को run क करो जो traffic fire करोगे दो experiment run होगा और add then जो इसे मैंने अभी पता है वैसे आप result को test करो so start using A-B testing as much as you can on your website whenever जब भी आपको ऐसा लगते है कि आपको change implement करना है तब यह बहुत ही safe tool से जो आपको कोई भी changes आपको place करना है वो safely carefully place करके आपको देगा और बताएगा कि कहा आपकी ग आपका evaluating A-B marketing taste next video का अंधर हम देखे के how affiliated marketing works